नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एल्स if या लेडर स्टेटमेंट की। जो इफ़ कंडीशन हम पढ़ रहे हैं उसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। इसके पहले हमने सिंपल इफ़ जान लिए, इफ़ एल्स जान लिए, उसके बाद हमने नेस्टेड इफ़ भी जान लिए। अब हम बात करेंगे उसके और एडवांस, यानी कि जब आपके पास में दो से अधिक कंडीशन होती है। देखिए दो कंडीशन होती है तो सिंपल सी बात है, हमने क्या कर लिए, नेस्टेड इफ़ यूज़ कर लिए। एक कंडीशन के लिए हमने सिंपल इफ़ यूज़ कर लिए, ठीक है, और उसी की रॉन्ग कंडीशन के लिए हमने इफ़ एल्स यूज़ कर लिए। तो अभी हम बात करेंगे किसकी, एल्स इफ़ की। एल्स इफ़ का मतलब होता है लेडर स्टेटमेंट। तो चलिए इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सॉल्यूशन एक्सप्लोरर। यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट दिखेगा, राइट क्लिक करना है प्रोजेक्ट के ऊपर, ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर क्लिक करने के पश्चात आपको क्या करना है, एक नया फॉर्म ऐड करना है। अच्छा, ये नया फॉर्म ऐड करने के लिए एक और तरीका मैंने बताया था आपको, प्रोजेक्ट मेनू होता है। तो प्रोजेक्ट मेनू में आपको जाना है और यहीं पे आपको लिखा आएगा ऐड विंडोज़ फॉर्म। देखिए सबसे सिंपल तरीका है, इस पर आप जो है क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपको देखिए ऐड न्यू आइटम की विंडोज़ खुल गई। आ, उसके बाद इसमें विंडोज़ फॉर्म और यहाँ पे आपको विंडोज़ फॉर्म और यहाँ पे आपको जो है Elseif Ladder Statement इस प्रकार से इसका नाम दे सकते हैं। सीधे आप ऐड बटन पर क्लिक कर दीजिए, आप देखोगे तो आपको मिलेगा, देखिए यहाँ पे एल्स इफ लैडर करके एक फॉर्म बनकर मिल गया है। सिंपल इस फॉर्म की हम प्रॉपर्टीज सेट कर सकते हैं, नाम दे सकते हैं जो भी। हम सीधे चलते हैं, ग्रुप बॉक्स लेते हैं। यहाँ पे देखिए अपने को मिलेगा ग्रुप बॉक्स। ये ग्रुप बॉक्स को हम ड्रॉ कर लेते और यहाँ पे हम जो है आ, सिंपल एक टेक्स्ट बॉक्स के तौर पर हम जो है इसमें काम करेंगे। और एडवांस चीज़ हम इसमें देखेंगे, जैसे कि मार्कशीट कैसे बनाते हैं, इसी के आधार पर हम जो है कैलकुलेटर का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो हमने ये सिंपल एक फॉर्म ले लिए। फॉर्म में हम क्या ले लेते हैं, आ, एक या दो लेबल ले लेते हैं। चलिए दो लेबल ले लेते हैं। यहाँ पे हम जो दो लेबल ले लेते हैं, ये हमने लेबल लिए और इन लेबल को इस प्रकार ले जाकर इधर किनारे लगा देते हैं। उसके बाद दो टेक्स्ट बॉक्स ले लेते हैं, ठीक है। देखिए हमने दो टेक्स्ट बॉक्स ले लिए। इन टेक्स्ट बॉक्स को भी आप जो है इस प्रकार किनारे लगा सकते हैं। जो आप लेबल लिए हैं लेबल के सामने थोड़ा सा इसकी विड्थ को फैला दीजिए। एक बटन ले लीजिए। बटन की ज़रूरत क्यों पड़ती है, क्योंकि हम मेन काम बटन में ही करते हैं, जो भी काम हम करते हैं बटन में करते हैं। अब इनके फॉन्ट की सेटिंग कर लीजिए। तो फॉन्ट की सेटिंग हम कर सकते हैं, ग्रुप बॉक्स में ही जाना है, यानी कि ग्रुप बॉक्स को सेलेक्ट करना है और आपको जाना है फॉन्ट प्रॉपर्टी में। फॉन्ट प्रॉपर्टी के अंतर्गत आपको बोल्ड करना है, ट्वेल्व फोर्टीन जो भी करना है इस प्रकार से कर लीजिए। इसका नाम दे दीजिए क्या, आ, ये जो लेबल है इसका नाम बदल कर कर दीजिए यहाँ पर इसका नाम बदल कर कर दीजिए परसेंटेज। जैसे मान लो हमने ये परसेंटेज दे दिए, ठीक है। अभी थोड़ा सा बड़ा हो रहा है तो इसको छोटा कर दो, ठीक है, इस प्रकार से। और नीचे वाले का नाम कर दो आंसर, ठीक है, आंसर या फिर जितना भी परसेंट बनेगा उसके आधार पर ग्रेड आ जाना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने जो है इसकी सेटिंग कर ली है। इस बटन का नाम हम सिंपल कर देते हैं ओके, यानी कि रिजल्ट, और इस ग्रुप बॉक्स का नाम हम कर देते हैं एल्सिफ लेडर, ठीक है। चलिए सिंपल हम जो है इसमें कोडिंग करते हैं। हम इसका चाहे तो कलर कर सकते हैं, फॉर्म का कलर कर दीजिए, फॉर्म को सेलेक्ट करें और फॉर्म का बैकग्राउंड कलर हम चेंज कर देते हैं। यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाना है और फॉर्म का बैक कलर में जाना है, यहाँ पे कस्टम में जाना है। इस प्रकार से आप फॉर्म का बैक कलर चेंज कर सकते हैं। सिंपल अब हम जो है कोडिंग करेंगे। तो कोडिंग कहाँ करते हैं आपको पता है, ओके बटन पर, यानी कि कोई भी बटन पर ही हम कोडिंग करते हैं। तो सिंपल ऐसे डबल क्लिक करना है और आपके सामने कोडिंग विंडो खुल गई। हम यहाँ पे एक वेरिएबल लेंगे जिसका नाम है परसेंटेज, ठीक है। तो डिम करके हम ले लेते हैं पी, पी करके ले लेते हैं सिंपल शॉर्ट में, तो हमारा जो है लिखने में थोड़ी दिक्कत नहीं होगी। अब पी क्या है, पी में परसेंटेज हमको देना है न्यूमेरिक में, पर न्यूमेरिक भी कैसा रहेगा, दशमलव वाला। तो सिंपल हम दे देते हैं डबल, और डबल का मतलब होता है दशमलव के साथ में। तो जो पी है, पी में हम किसकी वैल्यू लाएंगे बताइए। पी के लिए हमने एक टेक्स्ट बॉक्स ली है जिसका नाम है टेक्स्ट बॉक्स वन। अभी लिए हमने text box one. Text box one की जो वैल्यू है वो कहाँ चली गई बताइए मुझे। ये टेक्स्ट बॉक्स वन की वैल्यू चली गई पी में। अब हम चेक कर लेते हैं सिंपल पी को। इफ़ यदि पी बड़ा है या बराबर किसके, 75 के, पहली कंडीशन, तो क्या होना चाहिए, जो दूसरा टेक्स्ट बॉक्स लिए हमने टेक्स्ट बॉक्स टू, उसमें हम आंसर प्रिंट करेंगे इक्वल लगा के ग्रेड ए, ग्रेड ए कर देते हैं, ठीक है। इसी के आधार पर एल्स इफ लगता है, ठीक है, एल्स बस नहीं लगता है। एल्स इफ का मतलब होता है जब आपकी पहली कंडीशन गलत है तो दूसरी कंडीशन को वो चेक करेगा। दूसरी कंडीशन में भी हम उसी प्रकार क्या दे देते हैं, पी बड़ा है या बराबर किसके, सिक्सटी के। तो यहाँ पे भी क्या होगा, देखिए यहाँ पे हम जो है टेक्स्ट बॉक्स टू में फिर से हम प्रिंट कर देते हैं। जब ग्रेड ए नहीं रहेगा तो क्या रहेगा, ग्रेड बी रहेगा, तो ग्रेड इस प्रकार से बी, ठीक है। उसके बाद ग्रेड बी भी नहीं है तो क्या होगा, आ, एक तीसरी कंडीशन भी हो सकती है। तो यहाँ पे फिर से लिखेंगे हम एल सिप, और एल सिप में फिर से पी को चेक कराएंगे, बराबर फिफ्टी कर दो। फिफ्टी करना फोर्टी फाइव करना वो आपके ऊपर है, ठीक है। कंडीशन आप कुछ भी लगा सकते हैं, जैसे हमने एज वाले में लगाए थे। फिर हम टेक्स्ट बॉक्स टू में आंसर प्रिंट करेंगे। टेक्स्ट बॉक्स टू में क्या आंसर प्रिंट होगा बताइए, ये आंसर प्रिंट होगा ग्रेड सी, इस प्रकार से ग्रेड सी। अब ग्रेड सी भी नहीं है तो एक और आंसर हो सकता है ग्रेड डी। तो देखिए बताइए मुझे, जैसे मान लो ग्रेड ए नहीं बना, ग्रेड बी नहीं बना, ग्रेड सी नहीं बना। अब आप चाहते हो कि इसके अलावा जितनी भी चीज़ें आएगी वो ग्रेड डी में चली जाएगी, तो आप एल्स लगा सकते हो। पर आप चाहते हो कि ग्रेड डी भी आना चाहिए, उसके अलावा ओनली पास भी आना चाहिए, तो आप जो है एल्स सिर्फ एक बार और लगा सकते हैं। जैसे पी, और पी को आपने क्या करे, <clears throat> यहाँ कर दो फोर्टी।
अगर 40 है और उसके बराबर है या बड़ा है तो क्या होना चाहिए, टेक्स्ट बॉक्स टू जो है, टेक्स्ट बॉक्स टू में क्या होना चाहिए, ग्रेड डी आना चाहिए। क्या आना चाहिए, ग्रेड डी। अगर इसके अलावा कुछ भी है तो आप एल्स लगा सकते हो, यानी कि जब आपकी कंडीशन समाप्त हो चुकी है और आपको चाहिए डिफ़ॉल्ट आंसर तो आप एल्स में उसका आंसर लिख सकते हैं। कैसे, text box two dot text equal only pass. क्या लिख सकते हैं, ओनली पास, क्योंकि सिंपल सी बात है, ए नहीं बना, बी नहीं बना, सी नहीं, डी नहीं, तो क्या होगा, ओनली पास, ठीक है, नहीं तो इनमें से होगा। तो सिंपल है, आप ऐसे लगा सकते हो। इसके लिए भी मैं कंडीशन बताऊंगा कि अगर सभी सब्जेक्ट में पास है तो ही ग्रेड बनना चाहिए, नहीं तो नहीं बनना चाहिए। तो उसके लिए हम मार्कशीट वाला जो प्रोग्राम बनाएंगे वहाँ पे सारी चीज़ें देखेंगे। तो अभी आपको देखिए एक इफ़ लगाते थे अपन और एक एल्स लगाते थे, ठीक है, या नेस्टेड इफ़ लगाते थे, पर हमने यहाँ पर लगाया एक, दो, तीन, चार, चार कंडीशन यहाँ लगाए, पांचवी ऑटोमेटिक रन होती है वो तो अगर गलत होती तो। तो यहाँ पे दो से अधिक संख्या में अगर कंडीशन हमारी देखने को मिल रही है तो उसके लिए लगाते हैं हम एल्स इफ या लेडर स्टेटमेंट। आई होप आपको ये आ, समझ में आई कोडिंग। चलिए इसको हम सिंपल रन करा के देखते हैं। रन कराने के लिए हमारा जो नया फॉर्म लिए है उसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं। ये देखिए माय प्रोजेक्ट के नीचे दिख रहा है माय प्रोजेक्ट, डबल क्लिक करोगे तो भी वही आएगा हमारा आ, जो नेस्टिंग मतलब एप्लीकेशन विंडो जो होती है, इसमें हम नेस्टेड फॉर्म को एल्स इफ लेडर स्टेटमेंट कर देते हैं और डायरेक्टली रन करा कर देख लीजिए। जैसे हम रन कराएंगे तो हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रन हो चुका है। देखिए ध्यान से यहाँ पे इसमें हम डायरेक्टली टाइप करेंगे 50.56, जैसे हम ओके करेंगे देखिए ग्रेड सी आ गया, आ गया। अगर मान लो हम यहाँ कर देते हैं सिक्सटी टू पॉइंट टू थ्री तो देखिए ग्रेड बी आ गया। अगर मान लो हम कर देते हैं एट्टी पॉइंट टू फाइव तो यहाँ पर ग्रेड ए आ गया। और यदि हम कर देते हैं फोर्टी टू पॉइंट टू जीरो तो ग्रेड डी आ गया। और अगर फोर्टी से नीचे करें हैं, जैसे मान लो हमने थर्टी सिक्स कर दिए, थर्टी सिक्स पॉइंट टू जीरो तो ओनली पास। तो हमारी चारों कंडीशन यहाँ पे पास हो चुकी है, ठीक है। अगर यहाँ पे हमारी कोई दिक्कत आती तो हम उसको देखते, परंतु यहाँ देखिए हमारे पास में हमने एक वेरिएबल लिए डबल टाइप का, क्योंकि परसेंटेज दशमलव में होता है, और अगर पूर्णांक में रहती वैल्यू तो इंटीजर लेते हैं। अब जो p है उसको कहाँ से वैल्यू दी हमने, टेक्स्ट बॉक्स वन में जो भी इनपुट किया जाएगा p में चला गया, और p को हमने हर बार चेक करा लिए कि p बड़ा है किससे, 75 से या बराबर है तो ग्रेड ए। उसी प्रकार 60 में ग्रेड बी, 50 में आपको ग्रेड सी मिलेगा, 40 में ग्रेड डी, और उसके नीचे है तो ओनली पास, ठीक है। तो ये हो गई हमारी एल्स इफ लेडर स्टेटमेंट, इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस करिए, ठीक है। इसके बाद हम जो है इसकी फाइनली जो प्रैक्टिस है, जैसे मार्कशीट बनाना देखेंगे, कैलकुलेटर बनाना देखेंगे, तो दो प्रोग्राम आपके हो जाएंगे, तो ये वाली जो कंडीशन है वो आपकी कंप्लीट रूप से और फिनिशिंग आ जाएगी। आई होप ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होगी। अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और वीडियो अगर समझ में आया है, पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं।